22 वशों का बिश्वास, 10,000 से जदर डॉक्टर्स, गोल, नेशन्स लीडिंग इंस्टिटूट इसलिए हाई प्रफाइल सीट हो जाता है, क्योंकि यहाँ पर एक दो नहीं, बलकि तीन अध्यक्ष चुनावी मैदान में, एक तरफ जहां भारतिय जंता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष नित्यानंद राई, चुनावी मैदान में तो वहीं, दूसरी तरफ उनको टक्कर दे रहे हैं, उपेंदर कुश्वाहा, और इन दोनों का आजकल जिन जो नेता नीन्ध हराम कर रखे हैं, उनका नाम है अजे सिंग अलमस्ट, डॉक्टर अजे सिंग अलमस्ट हमारे साथ हैं, इन से बात करते हैं, ये अजे जी, अचानक चुनावी मैदान मूड क्यों बना आपकी सहयोगी अरुन जीदा, हाँ, हमारे सहयोगी जो है, सो अरुन कुमार जो जहानाबाद के सांसद हैं, वो एनडिये के साथ थे, उन्होंने ही पार्टी के निर्मान किया था, जिसका राश्टी अध्यक्ष अपिंदर कुश्वाहा जी को बनाया था, परंतु जो अप सबसे महत्पुन सी उमिदवार यहां आपने आपको समझते थे भारतिये जंता पार्टी के अध्यक्ष प्रदेश अध्यक्ष जो यहां से के बरत्मान सांसद हैं दूसरी और पेंदर कुस्वाहाजी के अंदर में मंत्री रहे सरहे चार बरस तक यह आरसेस और भाजपा के सह योग से मंत्री मंडल में रहे और आज जो है सो इनको पता नहीं क्या हो गया कि उसे छोड़ करके वह गठवंधन में चले गए तो मतलब आप जो है एक तीर से दो निशाना साधना साथ चाहते हैं एक तरफ तो आप सेकुलर का एजंडा ले करके बीजेपी को टक्कर दे र दिश्वन वे तिकत तोर पर नहीं कहना हो में उनको भी आप टक कर दे रहे हैं यहीं मकसद है कि वो जो है सो धन तंत्र के वोड़ जादा जो है एग्रेसिव हो गया है लोग तंत्र उनके दिमाग से निकल चुका है चुकि आप आप ही लोगों के द्वारा जो चैनल पर द दिक्षा में सुधार स्वास्त में सुधार और किसान के बदहाली जो है यहां उससे उनको निजात दिलाने का है और चौंबुखी उनका यहां के छेत्र के विकास के लिए मैं काम करूंगा आप देखिया आपका बिहार में दूसरे कई सारे शेत्र में आपकी पकड़ है आप पुराने नेता है बिहार के लेकिन उजियारपूर को ही क्यों चुना उजियारपूर को इसलिए मैं चुना कि यहां दोनों उमिदवार जो आए हैं वो अपने आपको कहते हैं कि हम ही जो किंद्री इपी द्याले खुलना चाहिए था, जो इन्होंने नहीं किया, जो अध्याक्ष है, यहां के बर्तमान सांसद है। जैसम मुझे पांच साल तक वो सांसद रहा है। यहां कभी अधिन दोबारा चुनाओ के बाद घुमने का काम नहीं किया। यहां के लोग मुझे निमंत्रित किये कि मैं आपको यहां चाहता हूँ चुकि आप जात पात से ऊपर उठ करके पूर्या जो हैसो आपकी पार्टी सेकुलर है आप जो हैसो दोनों को आप जबाब आप ही दे सकते हैं चुकि आप में वह इसी छंता इंदों में नहीं देखते जनता के बुलावे पिलो जी जनता यहां बुलाई कि आप यहां करके चुनाव लड़ें और हम आपको भारी से बारी मतों से जिताने काम करूंगा ताकि हम लोगों का आके भविस जो है सो यहां विकास यहां छेतर का हो मेरा भविस उजवल हो यहां कितना अश्रस्त है अप प्रचान में आएंगे की नहीं आएंगे अरुन कुमार जी चुनाव लड़ रहे हैं और हम लोगों की पार्टी है जैसे आज भी वो डेहरी में जाके नमंकन कराएं हैं परसु जो है यानि 26 तारी को पूरे छेतर में उनका कार्ज करम यहां लगा हुआ है वो मीटिंग करे जगा जगा पर लोगों को यह दिखलाएंगे कि हम जो है सो पहले क्या थे इनके साथ और क्यों हम अलग हुए और का है जो है अपने राष्टी अधर्ष को यहां से चुनाव लड़ाएं हैं यह बताने का काम करेंगे कितना जीत के लिए लास्ट सवाल है कितना जीत के उनके तरह नहीं है परन्तु बोट आपका है आपके पिता जी भी यहां से तीन तीन बार सांसद रहे लेकिन कभी उनके विशाय में हम लोग को कोई कंप्लेन नहीं आया और उनका बेक्तित्व का भी आप पर जरूर परभाब है और मैं आपको बेक्तिका दूरुप से जान राजनितिक बहुत पुराना इतिहास रहा है और समाजवादी नेताओं में बात करें बिहार में वर्तमान में जो समाजवादी नेताओं में है उनमें चुनिन्दा नेताओं में इनका नाम आता है इनका दावा है ये दोनों ही अध्यक्ष को ये अध्यक्ष टक कर देंगे और जनता उन दोनों ध्यक्ष को परास्त करके इनको संसद में पहुचेगी फिलाल जनता जनारदन होती है लोक तंत्र में और जो भी चुराओं पर नाम आएगा 23 मई को लेकिन अजे कुमार अलमस्त बीजेपी और महागडवंदन दोनों के लिए सिरदर्द जरूर बन गये हैं इस लोक सवासीट के लिए क्यामरा सही होगी किष्णा के साथ आशुतोष सिटी पोस्ट लाइव उजयार पूर